जब से Virat Kohli को BCCI ने वनडे की कप्तानी से हटाया है, तब से लगातार नई विवादित बातें सामने आ रही हैं। बुधवार को विराट ने एक press conference की और उसमें उन्होंने कहा कि वो वनडे की कप्तानी छोड़ना नहीं चाहते थे और उन्हें सिलेक्शन कमेटी की मीटिंग से पहले ही रोहित को कप्तानी दिए जाने की बात पता चली। अब इस मसले पर BCCI ने विराट पर पलटवार कर दिया है। BCCI ने साफ कर दिया है कि विराट का यह कहना एकदम गलत है कि उन्हें कप्तानी से हटाने की जानकारी नहीं दी गई थी। BCCI का कहना है कि विराट ने टी ट्वेंटी की कप्तानी पहले ही छोड़ दी थी और उसके बाद व्हाइट बॉल फॉर्मेट में दो कप्तान रखना मुमकिन नहीं था। BCCI का कहना है कि हमने पहले ही सितंबर में विराट को कप्तानी छोड़ने से मना किया था। विराट ने यह भी बयान दिया था कि वनडे टीम की कप्तानी से हटाए जाने के बारे में उन्हें BCCI ने सिर्फ डेढ़ घंटे पहले ही बताया था, लेकिन BCCI ने इस बात का भी जवाब दिया है कि अब विराट को BCCI ने कप्तानी से हटाया तो चीफ सेलेक्टर Chetan Sharma ने उन्हें पहले ही खुद फोन पर सारी जानकारी दे दी थी। जाहिर है कि साउथ अफ्रीकी दौरे से पहले इस तरह के विवादों का उठना अच्छा संकेत नहीं कहा जा सकता। इस बारे में Virat Kohli और BCCI के बीच आपसी समझबूझ विकसित होना जरूरी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।